दोस्तों आपका स्वागत है एक बार फिर से हमारे YouTube channel the honest में। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे Kashmir Division की 20 सबसे खूबसूरत टूरिस्ट प्लेसेस के बारे में। दोस्तों ये टूरिस्ट प्लेसेस काफी खूबसूरत हैं जो कि दोस्तों यहाँ आए हुए टूरिस्टों को काफी पसंद आती है। दोस्तों चलिए जानते हैं वो कौन सी है 20 टूरिस्ट प्लेसेस। तो चलिए वीडियो को जल्दी शुरू करते हैं। तो दोस्तों नंबर वन पर है Dal Lake. दोस्तों Dal Lake कश्मीर की श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, जो कि दोस्तों कश्मीर की काफी मशहूर टूरिस्ट अट्रैक्शन में से एक है। दोस्तों इस झील में शिकारे चलाए जाते हैं जिन पर आप बैठकर आराम से इस झील को पूरा घूम सकते हो। दोस्तों इस झील में आप हाउस बोट भी देख सकते हो, जहां पर दोस्तों आप स्टे भी कर सकते हो। और दोस्तों ये जगह फोटोग्राफी करने के लिए भी काफी अच्छी है। दोस्तों ये जगह टूरिस्ट को काफी पसंद आती है। नंबर दो पर है Gulmarg. दोस्तों Gulmarg को मीडो ऑफ फ्लावर भी कहा जाता है। Gulmarg कश्मीर की सबसे सुंदर हिल स्टेशन में से एक है। यहाँ पर दोस्तों आप केबल कार की राइड भी ले सकते हो। सर्दियों में दोस्तों ये जगह पूरी तरीके से बर्फ से ढक जाती है, जहाँ पर काफी स्नो एक्टिविटीज भी की जाती है, जैसे कि दोस्तों स्कीइंग भी यहाँ पर की जाती है, स्नोबोर्डिंग भी यहाँ पर की जाती है और दोस्तों यहाँ पर और भी कई तरह की एक्टिविटी की जाती है। दोस्तों ये जगह फोटोग्राफी करने के लिए भी बहुत ही ज्यादा खूबसूरत है। तो दोस्तों नंबर तीन पर है Sonamarg. दोस्तों Sonamarg को मीडो ऑफ गोल्ड भी कहा जाता है। ये जगह श्रीनगर की नॉर्थ ईस्ट में स्थित है, जो कि दोस्तों श्रीनगर से 80 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ पर दोस्तों आप काफी खूबसूरत झीलें, बड़े बड़े और खूबसूरत घास के मैदान देख सकते हो। ये जगह चारों तरफ से ऊंचे ऊंचे पहाड़ों से घिरी हुई है, जो कि दोस्तों इस जगह की खूबसूरती को और भी बढ़ा देते हैं। दोस्तों ये जगह दिखने में काफी आकर्षक लगती है और दोस्तों ये जगह फोटोग्राफी करने के लिए भी बहुत ही ज्यादा बेहतरीन है। तो दोस्तों नंबर चार पर है Pahalgam. दोस्तों Pahalgam कश्मीर की अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। दोस्तों ये काफी खूबसूरत घास का मैदान है। ये जगह श्रीनगर से लगभग 95 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। दोस्तों ये जगह यहाँ आए हुए टूरिस्टों को काफी पसंद आती है। दोस्तों यहाँ पर आप हॉर्स राइडिंग भी कर सकते हो और दोस्तों सर्दियों में यह जगह पूरी तरीके से बर्फ से ढक जाती है, जो कि दिखने में काफी खूबसूरत लगती है। तो दोस्तों नंबर पांच पर है Nishat Garden. दोस्तों इस गार्डन को नूरजहां के बड़े भाई ने बनवाया था, जो कि दोस्तों सोलह सौ तैंतीस ईस्वी में बनवाया था। दोस्तों ये श्रीनगर का दूसरा सबसे बड़ा मुगल गार्डन है और दोस्तों यहाँ पर काफी खूबसूरत फुहारे भी हैं। यहाँ पर दोस्तों बड़े बड़े चिनार के पेड़ हैं, जो कि दोस्तों इस गार्डन की खूबसूरती को चार चांद लगा देते हैं। दोस्तों ये गार्डन श्रीनगर सिटी में स्थित है। दोस्तों नंबर छह पर है Amarnath. दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि Amarnath गुफा भारत के सभी पवित्र तीर्थ स्थलों में से एक है। दोस्तों यहाँ पर हर साल लाखों की तादाद में यात्री आते हैं। दोस्तों ये यात्रा Pahalgam से शुरू होती है, जो कि अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में है। तो दोस्तों नंबर सात पर है Dachigam National Park. दोस्तों ये पार्क कश्मीरी स्टैग के लिए काफी मशहूर है। दोस्तों यहाँ पर और भी कई खूबसूरत जानवर और पक्षियों की प्रजातियां आपको देखने को मिल जाएंगी। दोस्तों ये जगह काफी नेचुरल है, जो कि दोस्तों यहाँ वो टूरिस्टों को काफी पसंद आती है। नंबर आठ पर है Doodhpathri. दोस्तों ये जगह कश्मीर की बडगाम डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, जो कि दोस्तों काफी नेचुरल प्लेस है। यहाँ पर दोस्तों आप पहाड़ों से निकलती हुई काफी खूबसूरत नदी को देख सकते हो और दोस्तों ये जगह फोटोग्राफी करने के लिए काफी खूबसूरत है। दोस्तों यहाँ पर छोटे छोटे घास के मैदान भी है, जो कि दोस्तों इस नदी के किनारे पर है। दोस्तों ये जगह काफी खूबसूरत है, जो कि दोस्तों नेचुरल ब्यूटी से भरपूर है। नंबर नौ पर है verinaag. दोस्तों ये जगह अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, जो कि दोस्तों एक पानी का सोता यानी कि एक नेचुरल स्प्रिंग है। दोस्तों यहाँ से काफी खूबसूरत नीले रंग का पानी निकलता है।
और दोस्तों इसके चारों ओर चार दीवारी भी की गई है, जो कि दोस्तों काफी खूबसूरत की गई है। और दोस्तों यहाँ और टूरिस्ट इस जगह को बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं। नंबर 10 पर है Aharbal waterfall. दोस्तों इस वाटरफॉल को नाइग्रा फॉल्स ऑफ कश्मीर भी कहा जाता है। दोस्तों ये झरना लगभग 25 फीट ऊंचा है। दोस्तों इस झरने से नीले रंग का पानी बहता है, जो कि दोस्तों काफी खूबसूरत दिखता है। यह झरना कश्मीर की कुलगाम डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। नंबर 11 पर है Tulip Garden. दोस्तों ये गार्डन एशिया का सबसे बड़ा टूलिप गार्डन है, जो कि दोस्तों श्रीनगर सिटी में स्थित है। दोस्तों इस गार्डन में टूलिप फ्लावर काफी सिमेट्री में लगाए गए हैं, जो कि दोस्तों दिखने में काफी खूबसूरत और रंग बिरंगे दिखते हैं। यहाँ पर दोस्तों टूरिस्ट आना पसंद करते हैं, क्योंकि दोस्तों ये जगह फोटोग्राफी करने के लिए बहुत ही ज्यादा बेहतरीन है। तो दोस्तों नंबर 12 पर है Wular lake. दोस्तों Wular lake इंडिया की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है, जो कि दोस्तों कश्मीर की बांडीपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। दोस्तों इस झील के आसपास का नजारा भी काफी खूबसूरत है। दोस्तों ये झील ऊंचे ऊंचे पहाड़ों से घिरी हुई है, जो कि दोस्तों इस झील की खूबसूरती को और भी बढ़ा देते हैं। दोस्तों यहाँ पर लोग फोटोग्राफी करना बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं। नंबर 13 पर है Martand Sun Temple. दोस्तों ये टेम्पल सूर्य देव जी का मंदिर है, जो कि दोस्तों 8वीं शताब्दी में बनवाया गया था। और दोस्तों ये टेम्पल अब पूरी तरीके से टूट चुका है, लेकिन दोस्तों अभी एक हिस्टोरिकल टूरिस्ट अट्रैक्शन है। यहाँ पर दोस्तों काफी बॉलीवुड मूवीज भी शूट की गई हैं। दोस्तों नंबर 14 पर है Gurez Valley. दोस्तों Gurez Valley कश्मीर की बांडीपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, जो कि दोस्तों बांडीपुर की one of the famous tourist site में से एक है। दोस्तों यहाँ पर आप बड़े बड़े घास के मैदान, ऊंचे ऊंचे पहाड़ और साथ साथ दोस्तों पहाड़ों से बहती हुई नदियां भी देख सकते हो। दोस्तों ये जगह पूरी तरीके से नेचुरल ब्यूटी से भरपूर है। नंबर 15 पर है Tulail Valley. दोस्तों ये वैली Gurez Valley के अंदर ही आती है, जो कि दोस्तों फोटोग्राफी करने के लिए और ट्रैकर्स के लिए काफी अच्छी है। दोस्तों यहाँ पर आप ऊंचे ऊंचे देवदार के पेड़ देख सकते हो, जो कि दोस्तों इस जगह को काफी घना बना देते हैं। दोस्तों ये जगह टूरिस्ट को काफी पसंद आती है। नंबर 16 पर है Yusmarg. दोस्तों ये कश्मीर की one of the best tourist site में से एक है, जो कि दोस्तों ऊंचे ऊंचे देवदार के पेड़ों से घिरी हुई है। दोस्तों यहाँ पर आप चारों ओर खूबसूरत पीले रंग के फूल भी देख सकते हो, जो कि दोस्तों काफी आकर्षक लगते हैं। दोस्तों सर्दियों में ये जगह काफी खूबसूरत हो जाती है, क्योंकि दोस्तों यहाँ चारों ओर बर्फ पड़ जाती है। नंबर सतारह पर है शंकराचार्य मंदिर। दोस्तों ये मंदिर भगवान शिव जी का मंदिर है, जो कि दोस्तों श्रीनगर सिटी में स्थित है। दोस्तों ये मंदिर एक ऊंची पहाड़ी पर स्थित है, जहां पर पहुंचने के लिए दोस्तों आपको काफी सीढ़ियां चढ़नी पड़ती है। और दोस्तों मंदिर के टॉप से आप पूरे श्रीनगर सिटी का व्यू देख सकते हो। नंबर अठारह पर है Cheshma Shahi. दोस्तों ये काफी पुराना और काफी खूबसूरत मुगल गार्डन है, जो कि दोस्तों श्रीनगर सिटी से चौदह किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। दोस्तों ये गार्डन चारों तरफ से पहाड़ों से घिरा हुआ है, जो कि दोस्तों इस गार्डन की खूबसूरती को और भी बढ़ा देते हैं। दोस्तों यहाँ से एक फ्रेश वाटर स्प्रिंग भी होकर गुजरता है, जो कि दोस्तों काफी खूबसूरत और नेचुरल लगता है। नंबर 19 पर है Drung waterfall. दोस्तों ये वाटरफॉल काफी पॉपुलर टूरिस्ट अट्रैक्शन है कश्मीर की, जो कि दोस्तों फ्रोजन वाटरफॉल के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि दोस्तों ये वाटरफॉल सर्दियों में पूरी तरीके से बर्फ से जम जाता है। और दोस्तों इस झरने की खूबसूरती को देखने के लिए यहाँ पर बहुत से टूरिस्ट आते हैं। यह झरना Gulmarg की एक तहसील टंगमर्ग में है। नंबर 20 पर है Beetab Valley. दोस्तों Beetab Valley का ओरिजिनल नेम हजान वैली है, जो कि दोस्तों Pahalgam से 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ पर दोस्तों बॉलीवुड मूवी बेताब की भी शूटिंग हुई थी, जिस वजह से इसका नाम Beetab Valley पड़ गया। दोस्तों ये जगह नेचुरल ब्यूटी से भरपूर है। यहाँ के ऊंचे ऊंचे पहाड़ और यहाँ की खूबसूरत बहती नदियां इस जगह को बहुत ही ज्यादा आकर्षक बनाती हैं। दोस्तों ये जगह टूरिस्ट में काफी फेमस है। तो दोस्तों ये थी Kashmir Division की टॉप 20 सबसे खूबसूरत टूरिस्ट प्लेसेस। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो को काफी अच्छी लगी होगी। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी प्लीज लाइक करें, साथ साथ ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। दोस्तों बहुत ही जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।